गुरु देव और मा गायत्री के चड़नों में कुटी-कुटी नमन आप सभी को प्रणाम गायत्री पुरश्रण के पिछले वीडियो में हमने जाना था कि गुरु मुख से डीक्षा ग्रहन करने पर ही गायत्री मंत्र के संपून लाब मिलते हैं और उससे हमारी साधना भलवती होती है सच्चे गुरु में कौन से लक्षन होने चाहिए ये भी हमने आपको बताय था आईए अब जानते हैं कि मंत्र साधन की विधी विवस्था क्या करें मंत्र की साधना करते समय क्या विधी होने चाहिए और क्या-क्या उसकी विवस्था होने चाहिए मंत्रा भ्यास और योग साधना से ही ज्ञान को ज्ञान कहा जाता है ना मंत्र की बिना योग हो सकता है ना बिना योग की मंत्र साधना हो सकती है दोनों के सम्मिश्रन से ही सिध्धी प्राप्त होती है ऐसा हमारे शास्र में कहा गया है साधना की सफलता के लिए सोला बातों का ध्यान रखना होता है ये सभी बातें नियमित रूप से विधे पूरवक चलने से सफलता का मार्ग प्रिशस होता है इन सभी बातों पर अगली किसी वीडियो में हम विस्तरत रूप से प्रकाश जालेंगे चन्रमा की जैसे सोला कलाओं की ही तरह मंत्र के भी सोला सोपान होते हैं पहला है भक्ती दूसरा है शुद्धी तीसरा है आसन चोथा है पंचांग सेवन पाचवा है आचार छटवा धार्ना साथवा दिव्यदेश सेवन आठवा प्राण क्रिया नौवा है मुद्रा दसवा तरपण ग्यारवा हवन बारवा बली तेरवा त्याग चोदवा जब पंदरवा ध्यान और सोलवा समाधी इन सभी के संबंद में सतर्कता रखी जाहिए पर आहार शुद्धी एवं इश्टदेव का निरंतर ध्यान ये दो बाते तो अनिवारी ही है साधक अभक्ष कुधान्य से बचे जैसे विश से बचा जाता है सोते जाकते चलते फिरते हर समय माता का ध्यान रखना ही शीग्र सफल बढ़ने का अमोग साधन है उपनिशद में कहा गया है शुद्ध आहर ग्रहन करनी से अंताकरन शुद्ध होता है शुद्ध अंताकरन से ध्यान निश्चित होता है और निश्चित ध्यान लगानी से सिध्धी प्राप्थ होती है आईए अब जानते हैं लगु साधन और पून पुरिश्रन क्या है कैसे करें जिन के पास समय का भाव है स्वल्प श्रद्धा है उन आरंविक साधकों के लिए नो दिन में 24,000 का लगु अनुष्ठान बताया गया है थोड़ी अधिक श्रद्धा बल है जिन को बहुत अधिक समय लगानी में भी संको कुछ नहीं है उन मध्यम इस्थिति के उपासकों को 40 दिन का यानि सवा लाख अनुष्ठान का करना उचित रहता है पर पून पुरिश्रन 24 लाख का होता है इस महामंत्र की शक्ति परिक्षा करनी हो तो कम से कम 24 लक्ष का एक पून पुरिश्रन अवश्य करना चाहिए इस सबन्द में शासु का निर्देश इस प्रकार है प्रपंच सार में कहा गया है गायत्री के एक एक अक अक्षर का एक एक लाख के कारण 24 लक्ष जब मनो निग्रह पुरिवक करना चाहिए अर्थार्थ 24 लाख जब का महा पूरिश्रन करने से गायत्री की सिध्धी मिलती है शरीर तथा मन सदोगुण से परिपून थे उस समय 24 लक्ष का पुरिश्रन पून माना जाता था पर अब इस्थिती पदल गई है वेक्ट के शरीरों में तथा वाता वरण में तमोगुण और रज्योगुण व्याप्त है इस्थिती की शुद्धता अशुद्धता में सेक ठीक हो जाता है यदि जीन जवर हो तो बहुत दिनों तक दवा लीनी पड़ती है इसी प्रकार मन कम अशुद्ध हो तो थोड़ी साधन से ही आत्मशिक्ती निखराती है पर दुरगणों की अधिकता होने पर देर तक प्रत्न करने की अवशक्ता होती है इसी सिध्धान के इनुसार सत्युग में 24 लक्ष प्रश्रण भून माना जाता था लेकिन अब इस युग की कर्टाईयों को ध्यान में रखती हुए चौकना प्रत्न करना उचित है इसलिए ऐसा उलिख है कि 24 लक्ष का चार प्रश्रण करना एक भून प्रश्रण माना जाता है वेशम पायन नामग्रंथ में कहा गया है जो जब संख्या शासु में कही गई है वो सत्यूग की विचार से है त्रेटा में उससे दूना द्वापर में तीन गुना और कल्यूग में चार गुना जब करना चाहिए कल्यूग में 96 लाख जब संख्या करने पर एक एक गायत्री महाप्रिश्ण होता है कल्यूग में मंत्रा अनुष्ठान चार गुना करना चाहिए यदि 24 लक्ष के चार अनुष्ठान किये जा सके तो सर्वूत्तम है अनिता गायत्री शक्तिक प्रतक्षिर स्वरूप देखने क एक शको को कम से कम 24 लाख कुष्ठान विधिपूर्व करना चाहिए वैसे तो जिससे जितना बन पड़े उतना ही उत्तम है सवालक्ष और 24 हजार के मध्यम तथा लगु अनुष्ठानों का भी अपना बड़ा महत्व है ये भी बहुत ही कल्यानकारी है इनसे भी हमारी सभी मनु कामनाएं पूरी होती हैं गुरू से दीक्षा लेने के बाद साथना करने पर गायत्री उपासना में कोई तुट्टी रह जाने से भी कोई अनिष्ठ होने की संभावना स्वपन में भी नहीं रहती अधिक से अधिक इतनी ही हानी हो सकती है कि लाब कम मिले मात अपने प परम कल्यान का मंगल मैं मार्ग है इसको करने से हानी की संभावना बिल्कुल भी नहीं है लेकिन शर्ट ये है कि आप विधिपूर्वक करें और गुरू के संरक्षन में करें दीक्षा लेकर करें साथ ही जहां तक आपसे बन पड़े नौन वेज का सेवन ना करें किसी भी मदपदार्थ खा सेवन ना करें खास कर जब आप अनुष्ठान कर रहे हैं तब इन सब चीज़ों को त्याग दें अगर आपको यह जानकरी पसंद आई हो तो प्लीज लाइक करें शेर करें सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन को क्लिक करना ना भूली धन्यवाद करेंद हो अनुष्छार प्लीज पता है, तो फिन्त